हेलो एवरीवन, जैसे महाराष्ट्र सीईटी 2024 के यहाँ पे पीसीएम स्ट्रीम के एग्जाम सब स्टार्ट होने ही वाले हैं सेकेंड ऑफ मे से, तो बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है। तो इस वीडियो में हम यहाँ पे महातुक्का स्ट्रैटेजी को डिस्कस करने जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मोस्टली स्टूडेंट्स ने अपने सिलेबस को कंप्लीट कर लिया है, लेकिन जैसा कि MHTCET में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो यहाँ पे हमारे को ये जानना भी जरूरी है कि किस तरीके से हम जो है बेहतरीन तुक्का लगा सकते हैं, किस तरीके से हम जो है कैलकुलेटेड रिस्क ले सकते हैं और एग्जाम में एक बहुत ही बेहतरीन स्कोर पा सकते हैं। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक के पूरा देखना, जिसमें कि हम बहुत ही जरूरी और इंपॉर्टेंट टिप्स डिस्कस करेंगे जो कि हमें तुक्का मारने में हेल्प करेगी और एक अच्छा स्कोर करने में भी हमारे लिए काफी मददगार साबित होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो फॉर रेगुलर अपडेट्स। आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी बात, अगर आप BITSAT की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे BITSAT 2024 Crash Course योद्धा बैच को देख सकते हैं। इन सभी की डिटेल्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है, वहां पे ही आपको discount coupon code और प्रोसीजर फॉर Enrollment मिल जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website ten Q challenge dot in पर भी विजिट कर सकते हैं। अगर कोई भी कोर्स स्पेसिफिक क्वेरी है तो आप इस गिवन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली टिप क्या है, तो यहाँ पे सबसे पहले समझने की जरूरत है कि हमें तुक्का कब मारना है। तो सबसे पहले तो हमें कोशिश करनी है कि हम पेपर जो है खुद से सॉल्व कर पाए, ठीक है। और जब हम पेपर जो है खुद से सॉल्व करेंगे और जितना सॉल्व करेंगे उतना हमारे लिए बेहतर है, क्योंकि हमारी एक्यूरेसी हमारी अंडरस्टैंडिंग और नॉलेज पर ही डिपेंड करने वाली है। इसलिए मैक्सिमम पेपर आपको अपने दम पे छोड़ा करके आना है मैक्सिमम एक्यूरेसी के साथ में, जिससे कि आपका जो भी आपका पोटेंशियल है और नॉलेज है वो बेस्ट वे में यूटिलाइज हो सके। इसके बाद में जब आपके पास में टाइम बहुत कम बचेगा, तकरीबन 15 से 20 मिनट बचेंगे, उसके बाद में आप जो है ये तुक्का स्ट्रेटेजी जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं वो आप अप्लाई कर सकते हैं। और या तो अगर आपने 70 टू 80% छोड़ा लिया है पेपर, तो उसके बाद में जो पेपर आपका रिमेनिंग है, जो कि आपको लग रहा है कि कुछ क्वेश्चंस आपके लिए टफ थे या डुएबल नहीं थे या बहुत ज्यादा लेंदी हो गए, तो उनमें जो है अब हम यहाँ पर तुक्का स्ट्रेटेजी अप्लाई कर सकेंगे। इसलिए सबसे पहले अब तुक्का भी जो है आपके दो पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। यहाँ पे आपको कैलकुलेटेड गेस करने की जरूरत है, ठीक है। तो कैलकुलेटेड गेस में जो है कई तरीके के आपके जैसे कि नियर ऑप्शंस होते हैं, तो उसमें जो है आप थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन करके वहां पे एक रिस्क ले सकते हैं, या तो आपके जो ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक होती है उनको आप अप्लाई करके जो है कैलकुलेटेड गेस आप कर सकते हैं। और जब ये चीज वर्क नहीं करती है और समय भी बहुत कम बचता है, तब जो है हमारा वाइल्ड गेस वर्क यहाँ पे काम करता है और यहाँ पे होती है रियल तुक्का स्ट्रेटेजी अप्लाई। तो अब इसको कैसे प्रोसीड करना है, कैसे अप्लाई करना है, आइए वो जानते हैं। पहले आपको उन ऑप्शंस को मार्क करना है जो सबसे ज्यादा मार्क नहीं होते। जैसे कि आपको अब हम एक एग्जांपल से भी समझेंगे कि एग्जैक्टली हमें कौन से ऑप्शंस को मार्क करना है जिन्हें हमने अभी तक के ज्यादातर मार्क नहीं किया है।
तो देखो, आपको पहले डिस्ट्रीब्यूशन समझने की जरूरत है। जितने भी ऑप्शंस होते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके 100 क्वेश्चंस हैं तो इसमें से ए बी सी डी चार ऑप्शंस होते हैं, तो सभी में आपको चार चार ऑप्शंस रहेंगे ए बी सी डी। तो याद रखिएगा कि पूरे पेपर में आपका जो डिवीजन होता है वो काफी यूनिफॉर्म बेसिस पे होता है। तो यहाँ पे आपको अगर 100 क्वेश्चंस है तो इसमें से 25 क्वेश्चंस आपके ए ऑप्शन वाले सही होंगे, 25 क्वेश्चंस आपके बी ऑप्शन वाले सही होंगे, इसी तरह सी और डी के भी 25 आपको करेक्ट ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि अगर आपने जो भी क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लिए हैं, फॉर एग्जांपल अगर आपने बी और डी जो है सबसे ज्यादा अटेम्प्ट कर लिए, तो यहाँ पे आप ए और सी ऑप्शंस को जो है मार्क कर सकते हैं, क्योंकि इनकी ज्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगी करेक्ट होने की बचे हुए टाइम के अंदर, कम टाइम रह जाएगा। तो अगर आपने ए और सी को ज्यादा फिल नहीं किया है तो फिर आप ए और सी को फिल कर सकते हैं। ऑल्टरनेटिवली आपने अगर मान लो कि ए और डी को जो है आपने मार्क करके रखा है पहले, आपके कई क्वेश्चंस में आपके जो आंसर है वो ए और डी रहे होंगे, तो फिर वहां पे आप जो है बचे हुए टाइम में बी और सी को मार्क कर सकते हो। तो इसी तरीके से जो ऑप्शंस आपने ज्यादा मार्क नहीं किए उनको आपको मार्क करना है, उन पे जो है आपको तुक्का लगा के आना है। अब बात कर लेते हैं कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस में हमें किस बेसिक जो है कुछ क्वेश्चंस में हमें स्पेसिफिक नेचर देखने को मिलता है, तो उन पे हमें किस तरीके से ये तुक्का टेक्निक अप्लाई करनी है। देखो, आपको जो नन ऑफ दी क्वेश्चंस जो है या नन ऑफ दी ऑप्शंस वाले जो आपके क्वेश्चन होते हैं उनमें आपको ज्यादा मार्क नहीं करना है, ये बात आप याद रखना। कई क्वेश्चंस होते हैं जिनमें आपका ए ऑप्शन कुछ value, B option certain value, C option certain value और डी जो है नन ऑफ दीज दिया होता है। तो याद रखना कि अगर आप जो है तुक्का मार रहे हो तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी रहती है ना सक्सेस होने की, वो प्रीवियस ट्रेंड्स के बेसिस पे जो है काफी कम है। तो आपको यहाँ पे तो ध्यान रखो कि जो नन ऑफ दीज वाले ऑप्शंस होते हैं उनकी प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस जो है काफी कम होती है as compare to those options which have certain values. तो प्रीवियस ट्रेंड्स में भी यही चीज निकल करके आती है, इसलिए आपको कुछ ना कुछ वैल्यूज अगर आपकी दी हुई है और नन ऑफ दीज ऑप्शन है, तो अगर आपको तुक्का का डिसीजन लेना रहा कि किस ऑप्शन को मार्क करना है, तो आप जो है वो ऑप्शन को कोई भी जो एब्सोल्यूट वैल्यू के साथ में है या जहां पे कुछ वहां पे इंफॉर्मेशन दिया आप उसको मार्क कर सकते हैं as compare to none of these. अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अगर ऑल ऑफ दीज है तो क्या हमें इस ऑप्शन को मार्क करना चाहिए। तो हाँ, आप जो अगर आपको ऑप्शंस में ऑल ऑफ दीज नजर आ रहा है तो आपको इसको आप मार्क कर सकते हैं, तुक्का लगा सकते हैं अगर आपके पास में टाइम कम बचा है, क्योंकि इसकी जो चांसेस है सक्सेसफुल होने की या करेक्ट होने की ये ज्यादा है। तो यहाँ पे ये भी जो है प्रीवियस ट्रेंड से ये चीज निकल करके आती है, तो आप ऑल ऑफ दीज ऑप्शंस को मार्क कर सकते हैं। उसके बाद में अगर कोई भी एक्सट्रीम ऑप्शंस दिए हैं तो बिल्कुल भी उनको आपको मार्क नहीं करना है, बहुत ही आउटलायर वैल्यू दी हुई है, उसको आप अगर मार्क करने जाओगे तो हाई चांसेस है कि आप वहां पे गलत हो जाओ। इसलिए आपको याद रखना है कि आपको जो भी एक बहुत ही नॉर्मल वैल्यूज दी हुई है, जो आपको लग रहा है कि आंसर ऑप्शन हो सकता है, एक्सट्रीम वैल्यू नहीं है, आप उनको अपना आंसर मार्क कर सकते हो। अगर मान लो कि बहुत ही पास पास आपकी जो वैल्यूज दी हुई है और दो तीन वैल्यूज जो है अलग अलग दी हुई है, तो जो आपके आसपास के ऑप्शंस है ना, उसमें से आप कोई भी एक ऑप्शन को जो है मार्क कर सकते हो। वहां पे क्या है, आप अपनी ऑप्शन एलिमिनेशन तो आपका ऐसे ही अप्लाई हो जाता है, तो दो ऑप्शन बचते हैं, तो आप थोड़ा सा जो है आप क्वेश्चन को सॉल्व करके कैलकुलेटेड रिस्क ले सकते हो और उसमें से जो है किसी एक ऑप्शन को आप मार्क कर सकते हो। इसके बाद में जब आप सारी चीजें कर लेते हो, फिर ये चीज भी फिर से यहाँ पे वर्क कर सकती है, कैलकुलेटेड गेस में भी और वाइल्ड गेस में भी ऑप्शन एलिमिनेशन टेक्निक वर्क करती है। थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ता है, अगर टाइम रहता है तो आप उस पर भी जो है वर्कआउट कर सकते हो। इन सभी को करने के बाद में मुश्किल से एक या दो क्वेश्चन आखिरी में बचते हैं जहां पे आपको थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा, और जब आप कर लेते हो तो इस तरीके से आप जो है पूरा का पूरा पेपर छोड़ा के आ सकते हो। तो ये थी ओवरऑल अप्रोच जो कि हमें तुक्का लगाने में हेल्प कर सकती है और ज्यादा से ज्यादा मार्क्स सिक्योर करने में भी काफी मदद कर सकती है महाराष्ट्र सीईटी के अंदर। इन लास्ट दिनों में इन चीजों को आपको अगर आपने ध्यान से समझ लिया, पेपर अभी जैसे सॉल्व कर रहे हो टाइमर लगा करके करो, और टाइमर लगाने के साथ ही जैसे ही आप पेपर सॉल्व कर रहे हो तो इन चीजों को भी अप्लाई करने की कोशिश करो, जैसे कि आपका टाइम बहुत कम बचता है, क्योंकि जब आप यहाँ पे मॉक टेस्ट दे लोगे तो आपको एक फेयर अमाउंट ऑफ आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से जो है आपको क्वेश्चन पेपर को अप्रोच करना है। पहले जितना क्वेश्चन खुद से बना सको उतना बना लो, जितना मेजोरिटी ऑफ पेपर कर सको उतना कर लो, और जो टाइम बच जाता है वहां पे आप जब ये तुक्का टेक्निक आप अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली आपको एक बहुत ही बेहतरीन स्कोर करने से कोई भी नहीं रोक सकता महाराष्ट्र सीईटी के अंदर, और एक टॉप कॉलेज में भी आपको एडमिशन लेने से कोई नहीं रोक सकता। उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको काफी ज्यादा यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हम ऐसे ही वीडियोस लगातार अपने चैनल पर ला रहे हैं, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। चलिए मिलते हैं अब आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू, गॉड ब्लेस।